नमस्का किसन बसाती हूं बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का दर्वदा मंडी भाव यूट्यूब चैनल पर में उश्नु पाटेदार दोस्तों दीने आज का 11 जुन 2024 का आज के दर्वदा मंडी से सभी जुनसों के बजार किस्तित जानते हैं जिसमें रिलाम पहले कंप्र अनुमानित बजार और कुछ क्वालेटी आपको वीडियो के मैंदम से देखने को मिली हैं जिनके एलाम अभी मंडी के अंदर जा रही है उनके आपको क्वालेटी के अनुसा इस्तति में वीडियो के मैंदम से मैं आपको बताना चाहूं तो वीडियो के एंडिंग में दोलोदा मंडी के अंदर बीखने वाली एकोर क्वालेटी हैं और इनी बाई सापका एको लोट हैं जो 12183 पृती कुंटल बीखा है उस लोट की किसान मित्रि ने बहुत हैं जिसके लिए मैं आपको क्वालेटी नहीं बता पाऊंगा और दोनों की परच्छीबा देख लिए स तिल का लोट 11801 रुब प्रती कुंटल आज दर्वदा मंडी के अंदर भीका है 11801 रुब प्रती कुंटल तिल की क्वालिटी देखें दोस्तों मामुली कुछ मेटी हैं दाने के अगर बात करो तो थोड़ा कोई ने कहीं आपको पीला पन वाला दाना इसके अंदर थोड़ा मिला मामुली देखने को मिलेगा और 11801 रुब प्रती कुंटल आज दर्वदा मंडी के अंदर भीका है यह तिल का लोट ठीक देखींगे 11,980 प्रती कुंटल आज धलोदा मंडी के अंदर विका है जो कि मैं आपको बता रहा हूं और 11,980 प्रती कुंटल आज की तिल की क्वालेटी धलोदा मंडी के अंदर विका है लोट देखींगे जो कि 11,700 प्रती कुंटल विका है मामूल तिल का लोट आपको देखने को मिलेगा और 11009 सुर्व प्रतिक उंटल आज दलोदा मंडि के अंदर विकने वाली तिल की कॉलिटी है जो ग्यारा अज़ार अज़ार नोशरिव प्रतिक उंटल आज दलोदा मंडि के अंदर विका है जो कि आप देख सकते हैं 1100 मोस दाना क्वालेटी बता रहा हूं मैं आपको नया तिल का लोट है आज का अलसी दाना का जुम मैं आपको बता रहा हूं 5945 रुप रती कुंटल आज दलोदा मंडी के अंदर बिखने वाली ये अलसी दाना क्वालेटी है जैसे कि आप देख सेंगे दाना तो चमक वाला है लेकिन मामूल कश्रा आपको इसके अंदर देखने को मिलेगा 4545 रुप रती कुंटल आज दलोदा मंडी के अंदर बिखने वाला ये अलसी का लोट अलसो का लोट देखेंगे दोस्तों आप जोकी आज दलोदा मंडी के अंदर बिखने वाला ये अलसो दाना क्वालेटी दोस्तों जोकी मैं आपको बता रहा हूं अलसो का लोट और तूट फूट तोड़ी आपको इस के अंदर देखने को मिलेगी दाने में चपन सू नन्यान रुव प्रती कुटल भीका है 5,669 रुग है 470 रुव प्रती कुटल ये आज का अलसी का लोट भीका है दलोदा मंदी के अंदर बिल्कुल मामूली दाना में मामूली मिट्टी आपको देखने को मिलेगी इसके अंदर ये 470 रूप प्रतिक उन्टल आज दर्वधा मंडी के इंदर बिखने वाला अलसी का लोट है 5907 रूप प्रतिक उन्टल डिना का लोट देखेंगे आज का जो की 65 रूप प्रतिक उन्टल भीका है 6500 रूप उन्टल विशाल चना की क्युट्टी है आपको इसके अंदर देखने को मिलेगी इस सुबुल दाना में बारा आज़ार प्रती कुंटल आज दलोदा मंडी के अंदर बिकने वाला ये सुबुल का लोट गता रहा हूं दोस्तों मामोली कुछ म्यूटी है थोड़ा बहुत पैसरा भी आपको मिक्से देखने को मिलेगा एकदम क्लिन दाना नहीं है और 12,000 रुप रती कुंटल आज दलोदा मंडी के अंदर बिका है ये सुबुल का लोट देखनेंगे जो की 5,326 रुप रती कुंटल आज दलोदा मंडी के अंदर बिका है दाना पूरा मीटियम साइज और बारिक है बोल्ट दाना नहीं है दोस बिखने माली आज की राइड आफ की क्वालेटी बता रहा हूँ दुस्तों में आपको 580 रूप प्रती कुंटल विका है आज का देखने को मिलेगा तिल का जो कि 11981 रूप रती कुंटल आज दलधा मंडी के अंदर विका है 11981 प्रतिकुंदल ये नया तिल का लोड बता रहा हूं दोस्तों में आपको जो कि आप देखेंगे ममोल इकका दुका दान आपको थोड़ा कम जो टाइप में देखने को मिलेगा जो कि ब्लेक थोड़ा है ममोल इसमें अंदर और 11981 प्रतिकुंदल भी कहा है आज मैं आपको बताना चाहूंगा कि मेथी के अंदर इलामिकारी काफी जल्दी कम्ट्रेटर हो जाता है तो मैं का नुमान इस्तिती इस जोड़ को देखते हूं आपको बताना चाहूंगा ये 64 शुरू प्रतिकुंदल मेथा का लोड भी कहा है दरोदा मंडी के अंदर मेता होगा तो अठावन सो से उपर और 6400 तक बीक सकता है बाकी क्वालेटी अनुसार है मेथी के बजार अगर आपको बता हूं दोस्तों मंडी के अंदर आज का तो 5000 से लेकर 58 शुरू पर तक मेथी दरोदा मंडी के अंदर भी कियें जो कि इस देर के अनुसार में आपको बता रहा हूं बाकी इलाम काफी जल्दी कंप्रेटेर हो चुका है मेथी के अंदर ये मेथा भी खा है आज दरोदा मंडी के अंदर 6400 शुरू परतिकुंदल आज की हम जानते दोस्तों अलसी में बजारों की स्थिटी तो कल के मुकाबले आज पूर से चाल हमें कम देखने को मिले हैं 69 रुपे तक की चाल फिलाल तो अब ये मसूर के अंदर देखने को मिले हैं नीचे में बज़ार 55-54 वाले देखने को मिले हैं और मसूर की क्वालेटी अगर बताओं मैं आपको तो में आपको बता दिया हैं और राइडा की बज़ारों की इस्तिती जानते हैं तो नीचे में 52-54 वाले देखने को मिले हैं इससे पहले ही मैं आपको वीडियो के मादम से आपको बता दियां और उसकी क्वालेटी नुसा इस्तिती मैं आपको दे दियां और कुछ जिन से अगर आज के तिल के बजारों के अगर बात के तो कुछ quality तिल की नया तिल की मंडी के अंदर आई हैं तो मैंने आपको quality के अनूसर बताई हैं वीडियो के एन तक आप पहुंच चुके तो आज जानकरी किस प्रकार की लेगी दोस्तों आपको वीडियो को पसंद आया तो लाइक कीजेगा पहली बार जानकरी देखरे चैनल को सस्क्राइब कर लिजेगा जिससे की दोस्तों आपको समय पर नोटिफिकेशन मिल जाए और आप सभी किसान भाई दना दा मंदी से सारी जानकरी देखर पाएं